रबर की आत्मकथा। गौतम चित्र बना रहा था। कभी कुछ बनाता, कभी मिटाता। तभी उसे एक आवाज़ सुनाई पड़ी।
धीरे धीरे करो। क्यों अपनी ड्राइंग की कॉपी को फाड़ रहे हो? इतना रगड़ने से मुझे भी तो दर्द हो रहा है।
गौतम ने आँख ऊपर उठाकर कमरे में इधर-उधर देखा। कमरे में तो कोई नहीं था, पर बोला कौन? कोई ठहाका मारकर हंसा। हँसी की आवाज़ से गौतम चौंक गया।
इधर उधर क्या देख रहे हो? मैं तो तुम्हारे हाथ में ही हूँ।
गौतम के हाथ में रबर थी। उसने जल्दी से रबर मेज पर रख दी। यह रबर उसके मित्र ने उसे जन्मदिन पर दिया था। वह रबर मानव की आकृति की ही बनी थी। बहुत सुंदर। गौतम को यह उपहार सबसे अच्छा लगा था। अब देखा कि उसका यह दोस्त तो बोलता भी है। गौतम बोला, अरे दोस्त, तुम?
हाँ, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ।
रबर ने कहा। फिर वह गौतम को अपने बारे में बताने लगा।
मैं तुम्हारी बड़ी काम की चीज़ हूँ।
किसी शब्द को अशुद्ध लिख दिया तो मुझसे मिटाकर शुद्ध कर लो। चित्र की आकृति ठीक नहीं बनी तो मुझे प्रयोग में लाओ, मिटाओ और नया बना लो। और हाँ, मुझसे बनी गेंद से खेलकर तुम कितने प्रसन्न होते हो। तुम्हारी बहन की गुड़िया, बतख तथा और कई खिलौने भी मुझसे बने होते हैं। मुझसे बनी गेंद से ही बच्चे क्रिकेट खेलते हैं। मुझसे बनी फुटबॉल और बास्केटबॉल में हवा भरकर लड़के उनसे खेलने का आनंद लेते हैं। बारिश के दिनों में मुझसे ही बने जूते चप्पल पहनकर सब बाहर जाते हैं और बरसाती पहनकर वर्षा से बचते हैं। तुमने देखा होगा कि डॉक्टर ऑपरेशन करते हुए या बड़े जख्मों पर पट्टी करते हुए मुझसे बने दस्ताने पहनते हैं। मैं उनके हाथों को सुरक्षित रखता हूँ। बिजली का काम करने वाले भी मुझसे बने दस्ताने पहनकर काम करते हैं। इनसे उन्हें बिजली का झटका नहीं लगता। Cycle, scooter, car, bus, truck सबके पहिए के टायर और ट्यूब मुझसे ही बनते हैं। मुझसे बनी ट्यूब में हवा भर दो तो वह निकलती नहीं। तुमने देखा होगा कि हवा भरी ट्यूब को कमर में बांधकर लोग तैरना भी सीखते हैं। अब तो तुम जान ही गए होगे कि मैं कितने काम का हूँ।
गौतम बुदबुदाया, हाँ दोस्त, पर तुम आते कहाँ से हो? रबर ने आगे बताया, वास्तव में मैं एक पेड़ के रस से बनता हूँ। यह रस दूध की तरह होता है। पेड़ के तने में पहले छोटे-छोटे छेद कर दिए जाते हैं। छेदों के नीचे छोटी-छोटी बाल्टियाँ लटका दी जाती हैं। छेदों में से जो दूध जैसा पदार्थ निकलता है, उसे इन्हीं बाल्टियों में इकट्ठा कर लिया जाता है। एक पेड़ से लगभग तीन लीटर दूध निकलता है। इस दूध को पानी में डालकर उबाला जाता है। इसके बाद इसे मशीनों से सुखाया जाता है। फिर कारखाने में मुझे चादरों के रूप में बदल दिया जाता है। इन्हीं चादरों से मेरे सामान यानी रबर के सामान बनाए जाते हैं। गौतम ने रबर को हाथ में उठा लिया, उसे इधर-उधर घुमाया, कुछ सोचते हुए मुस्कुराया, फिर बोला, रबर महाराज, आप मिलते कहाँ हैं? आपने अपना पता तो बताया ही नहीं। रबर ने ठहाका लगाया। <laughs> मेरे पेड़ अधिकतर दक्षिण भारत, असम और त्रिपुरा राज्यों में पाए जाते हैं। वहां घूमने जाओ तो मुझसे मिलने जरूर आना।